नमस्कार, मैं डॉक्टर सुरेंद्र दुबे। मैंने प्रदेश को, देश को और विश्व के अनेक देशों में लोगों को खूब हंसाया, लेकिन आज कोरोना ने मुझे रोने और रुलाने पे मजबूर कर दिया है। जब 22 साल का कोई नौजवान ज़िंदगी से मुंह मोड़ कर निकल लेता है, जब कोई महिला अपने मुंह अपने छोटे दूध मुहे बच्चे को छोड़कर चली जाती है और डॉक्टर बचा नहीं पाते हैं, और कोई महिला चिकित्सक लाचार होकर, दुखी होकर, व्यथित होकर अपने नौकरी से त्यागपत्र दे देती है, तब मेरे अंदर का, मैंने भी 20 साल चिकित्सा का कार्य किया है, सरकारी अस्पताल में डॉक्टर रहा हूँ, अंदर का चिकित्सक रोता है। जब कवि मित्र मेरे बहुत से हाथ छुड़ाकर भागते हैं इस दुनिया से, तब अंदर का कवि रोता है। और इन दोनों झंझावातों के बीच मेरे न जाने कितने जाने अनजाने लोग इस प्रदेश से, देश से जब हमेशा के लिए चले जाते हैं, तब अंदर का कवि जागता है, रोता है, तब कुछ मैं लिखता हूँ। आज मैं आपको हंसा नहीं रहा हूँ, आज मैं आपको जीवन का वो दर्शन सुनाना चाह रहा हूँ जो सत्य है, जिससे हम अपना हाथ नहीं खींच सकते। जा रहे हो सफ़र में, जा रहे हो सफ़र में, रख लिया रात का खाना, पहनने के कपड़े, टिकट के पैसे संभाल कर जेब में। जा रहे हो सफ़र में, रख लिया रात का खाना, पहनने के कपड़े, टिकट के पैसे संभाल कर जेब में। हाँ, जा रहा हूँ सफ़र में, पर रखा नहीं मैंने रात का खाना, पहनने के कपड़े, टिकट के पैसे, क्योंकि मेरे सफ़र में इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। मुझे मालूम नहीं मैं कहाँ जा रहा हूँ और कब लौट कर आ रहा हूँ। ज़मीन खरीदने के पहले, ज़मीन खरीदने के पहले, मकान बनवाने के बाद, ज़मीन खरीदने के पहले, मकान बनवाने के बाद वक्त निकाल कर देख लेना मरघट में रहने की जगह, ताकि सुकून से मर सको, एहसास कर सको। तो एहसास करना कि मरघट का पीपल कमरे के कूलर से ज़्यादा ठंडक देता है। थोड़ा सा जलते हो तो लगा लेते हो जलन रोकने की दवा, थोड़ा सा जलते हो तो लगा लेते हो जलन रोकने की दवा, एक दिन मुकम्मल जलाए जाओगे और दवाइयाँ बंद रहेंगी अलमारी में अपनों की तरह, अपनों की तरह। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।